दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बॉलिवुड की एक अन्विलीस्ट मूवी सनम के बारे में जिसकी लीडिंग कास्ट में मौजूद थे दिलिप कुमार, मिथुन चकरवर्ती, राखी गुलजार, रीना रॉय और रंजीता इसके इलावा इस फिल्म के डारेक्टर और प्रिडिूसर थे रामानन सागर अब बात करें इस फिल्म से जुड़े बहुत यूनीक पॉइंट्स की तो इस फिल्म में हमें नैवर एवर सीन पेरिंग दिखने वाली थी जहां बॉलिवुड के मोस् रिस्पेक्टेड एक्टर दिलिप कुमार और सुपर स्टार मिथों चकरवरती पहली बार किसी फिल्म में एक साथ कास्ट किये गए थे और देखा जाए तो इस फिल्म को डारेक्टर रामानन सागर ने साल 1981 में अनौंस किया था और अगले साल 1982 में इस फिल्म को रिलीज किया जाना था लेकिन फिर कुछ फाइनेंशल इशूस की वज़ा से ये फिल्म कभी बन ही नहीं पाई थी क्यूंके उन दिनों रामानन सागर बगावत फिल्म की शूटिंग भी कर रहे थे और ये फिल्म पिछले चार-पांच साल से बन रही थी और इसका बज़ट भी बहुत ज़्यादा बढ़ गया था और ये फिल्म जब रिलीज हुई तो बॉक्स आफिस पे भी इतना कमाल नहीं कर सकी थी और इस वज़ा से रामानन सागर ने सनम फिल्म को ना बनाने का फैसला किया था और इस तरह से हिंदी ओडियंस इस आइकॉनिक पेर्ड से हमेशा हमेशा के लिए महरूम रह गई और मेरे उपीनियन के मताबिक अगर दिलिप कुमार और मिथुन चकरवर्ती एक साथ आ जाते तो ये फिल्म भी एक यादगार फिल्म बन जाती तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो दिलिप कुमार और मिथुन चकरवर्ती की अन्विलीस्ट मूवी सनम के बारे में और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलियेगा